दोस्तों अगर आप एक ब्लॉगर हैं तो आपको मालूम होगा कि हमारे इंडिया में हर मंथ कोई ना कोई सरकारी नीति या फिर कोई ना कोई sarkari yojna हमारे गवर्नमेंट की तरफ से निकला करती है और इन जैसी नीतियों और योजनाओं को लोग गूगल पे बहुत ज़्यादा सर्च भी करते हैं, क्योंकि उनको इन नीति और इन योजना को जान के उसका लाभ उठाना रहता है। ओके, तो इसलिए वो सभी लोग गूगल पे सर्च करते हैं। तो अगर आप कोई ऐसी वेबसाइट बनाने का सोच रहे हो जो कि sarkari yojna या फिर सरकारी नीति जैसी आर्टिकल्स को कवर करके उन लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाने का काम करेंगे जिन लोगों को इसकी ज़रूरत है, तो आपको सबसे पहले ये जान लेना चाहिए कि क्या हमारी ये वेबसाइट सक्सेसफुल हो पाएगी या फिर नहीं, क्योंकि इन जैसी वेबसाइट पे आपको ट्रैफिक तो बहुत देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो मेरे पास एक कीवर्ड है पीएम किसान सम्मान निधि, ठीक है, तो इसका ट्रैफिक बहुत है, क्लिक्स भी बहुत अच्छा है, बट इसकी और भी कई चीज़ें हैं जो आपको समझना चाहिए। अगर आप एक बिगनर हैं तो आपको नहीं मालूम होगा कि हमें क्या क्या चीज़ें ध्यान रखना चाहिए किसी micro niche को स्टार्ट करने में या फिर किसी ऐसी कीवर्ड पे काम करने का जो कीवर्ड बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन वाला है या फिर बहुत ही ऐसा कीवर्ड जहां पर रैंक करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। ओके, तो अभी मैं आपको बताता हूं कि इस योजना और इस नीति जैसी वेबसाइट पे काम करना सही रहेगा या फिर नहीं। ओके, क्योंकि यहाँ पर आप ट्रैफिक तो देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक आपको देखने को मिलेगा और भी कई चीज़ें हैं जो आपको देखने को यहाँ पर देख सकते हो। किसी की कीवर्ड डिफिकल्टी ज़्यादा नहीं है, सबकी जीरो पाँच दो तीन है। तो इन सभी को अगर आप ध्यान में रखते हो और वेबसाइट क्रिएट करते हो तो आप अच्छा खासा ट्रैफिक अपनी वेबसाइट पे ला सकते हो। और जैसा कि मैंने बोला कि ट्रैफिक और कीवर्ड डिफिकल्टी को देख के ही हम अपनी वेबसाइट तो नहीं बना सकते हैं, बाकी और भी चीज़ें हमें देखनी पड़ती हैं। तो उसके लिए आपको पूरी इसकी केस स्टडी देखनी पड़ेगी, जो कि मैं अभी आपको इस पूरी वीडियो में बताऊंगा कि कैसे क्या क्या चीज़ें आपको देखना है और लास्ट में पूरा अपना बताऊंगा कि क्या इस पे काम करना सही रहेगा कि नहीं। ओके, बट उससे पहले आप सभी से एक बार रिक्वेस्ट है कि चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करो और ऐसी वीडियो चाहते हो केस स्टडी टाइप की या फिर एडसेंस या फिर ब्लॉगिंग या ट्रैफिक से रिलेटेड, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आप देख सकते हो कि अभी मेरी जो पूरा ये चैनल है इस पे two point five six के के सब्सक्राइबर हैं, तो आप लोग सपोर्ट करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मेरी वीडियो को पहुंचाओ, सब्सक्राइब करवाओ, बेल आइकन को प्रेस करवाओ। ओके, दबा के बिल्कुल प्रेस मार दो इसको, सब्सक्राइब बटन को, और सब्सक्राइबर की जो बिल्कुल बरसात करवा दो ताकि इस ईयर के लास्ट तक मेरे फाइव के तक सब्सक्राइबर हो जाए। ओके, तो आप लोगों पे पूरा भरोसा है कि वीडियो को शेयर भी करोगे और सब्सक्राइब भी करवाओगे। ओके, अब चलते हैं अपने टॉपिक पे। तो जैसा कि मैंने यहाँ पर आपको बताया कि sarkari yojna और नीति तो हमेशा निकला करती हैं और इनके जो कीवर्ड्स होते हैं वो जल्दी से जल्दी मतलब उस पर ट्रैफिक भी बहुत जल्दी बढ़ जाता है, क्योंकि इंडिया जैसे देश में काफ़ी लोग इस नीति और इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं, तो उसके लिए वो गूगल पे ही सर्च करते हैं और इसलिए इन जैसे कीवर्ड्स पे ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। और अगर आप इस जैसी वेबसाइट पे काम करने का सोचते हैं तो एक तरीके से मैं आपको बता दूं कि इन जैसी वेबसाइट पे काम करने से पहले आपको सबसे पहले ये चेक कर लेना चाहिए कि आपका जो कॉम्पिटिटर है, मान लो जैसे यहाँ पर हमने वॉल्यूम तो देख लिया कि इस पे वॉल्यूम बहुत कम है, कीवर्ड वो सॉरी वॉल्यूम ज़्यादा है, कीवर्ड डिफिकल्टी कम है, बट अगर आपको फर्स्ट पेज पे आना है तो फर्स्ट पेज पे आने के लिए आपको सबसे पहले ये चेक करना पड़ेगा कि कौन सी ऐसी वेबसाइट है, किस तरह की वेबसाइट्स टॉप पेज पे रैंक कर रही हैं इन कीवर्ड्स के लिए, क्योंकि जब तक आप उनको बीट नहीं करोगे, जब से तक आप उनको बीट करके अपनी वेबसाइट को उनसे आगे नहीं लाओगे, तब तक आप इस ट्रैफिक का लाभ नहीं उठा पाओगे। तो देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये सब जो कीवर्ड्स होते हैं, इन कीवर्ड्स की जो रैंकिंग होती है, सॉरी मतलब ये जो कीवर्ड्स होते हैं, ये कीवर्ड एक तरीके से इंफॉर्मेशन कीवर्ड्स होते हैं। मतलब ये सब जैसे गवर्नमेंट की तरफ से कीवर्ड, जैसे कोई योजना निकली तो उस योजना को जानने के लिए मान लो कि लोग गूगल पे अगर सर्च करते हैं तो लोगों को ऐसी वेबसाइट चाहिए जो वेबसाइट उनको इन्फॉर्मेशन दे। और कोई भी ऐसी वेबसाइट, मान लो ये जो pm kishan yojna, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो, तो ये जो pm kishan yojna है इसकी खुद ही ऑफिशियल दो गवर्नमेंट वेबसाइट्स हैं और ये दोनों गवर्नमेंट वेबसाइट वो सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर देती हैं जो यूजर को चाहिए, जो नीड है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो pm kishan yojna में आप देख सकते हो पूरी योजना की स्कीम के बारे में बता दिया गया है। ओके, तो ये जो टॉप की वेबसाइट है, इस टॉप की वेबसाइट में ही आपको वो सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी गई जो यूजर को चाहिए, जो इस योजना के अंदर लोगों को इंफॉर्मेशन चाहिए वो गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट द्वारा ही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी गई। तो जो हमारा ट्रैफिक है वो सबसे पहले तो यहीं पर कट गया, fifty percent traffic, sixty percent traffic यहीं कट गया। ओके, उसके बाद बची नीचे वेबसाइट। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर कितनी हाई डी ए पी ए की गवर्नमेंट वो सॉरी मतलब न्यूज़ वेबसाइट रैंक है, live Hindustan, okay live Hindustan, Jagran, ठीक है, जनसत्ता, जनसत्ता इंडिया, ठीक है, मनी कंट्रोल। तो ऐसी ऐसी हाई डी ए पी ए की साइट जो कि न्यूज़ साइट्स हैं, जहां पर गूगल के क्रॉलर हमेशा बैठे रहते हैं उनको तुरंत इंडेक्स करने के लिए। और इन जैसे वेबसाइट्स के सामने अगर आप कोई फ्रेश वेबसाइट बनाते हो जिसका डी ए पी ए एक या दो है, तो आपको उस वेबसाइट को यहाँ तक पहुँचाने में बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। बहुत ज़्यादा क्या, एक तरीके से इम्पॉसिबल ही समझ लो। अगर डी ए पी ए एक है, आपको कई अच्छी, बहुत अच्छी लिंक बिल्डिंग करनी पड़ेगी, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लिंक बिल्डिंग करनी पड़ेगी, तब कहीं जाके आप इन जैसे कीवर्ड्स पे रैंक कर पाओगे। ओके, भले इन कीवर्ड्स पे ट्रैफिक बहुत है, और कीवर्ड डिफिकल्टी कम है। बट यहाँ पर आप देख सकते हो आपके जो कॉम्पिटिटर हैं वो कितने हाई डी ए पी ए की वेबसाइट्स लेके रैंक है यहाँ पर। ओके, तो उनको एक फ्रेश वेबसाइट से बीट करना इम्पॉसिबल है। साथ में आप यहाँ पर ये भी देख लो, मान लो अगर आपने कुछ high D A P A website से बैकलिंक्स बना दी तो आपका आर्टिकल चलो रैंक हो गया, आपने ज़्यादा से ज़्यादा रेफरिंग डोमेन्स बना दिए तो आपका आर्टिकल रैंक हो गया। मान लो इस कीवर्ड में आप देख सकते हो, इस कीवर्ड में टोटल जो है वेबसाइट की हाई डी ए कितनी हाई डी ए पी ए की वेबसाइट्स है। तो आपने मान लो अपनी अथॉरिटी बिल्ड कर ली किसी भी तरह, या फिर मान लो कुछ white hat black hat S E O करके आपने अथॉरिटी बिल्ड कर ली और रैंक कर गया मान लो किसी भी तरह। अब रैंक करने के बाद मान लो आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक भी आने लगा, बट आप एक बार ये देखो कि यहाँ पर कोई भी सी पी सी नहीं है, क्योंकि इन जैसे कीवर्ड्स पे कोई भी पैसे स्पेंड नहीं करता। जितने भी पब्लिशर होते हैं जो एड शो कराते हैं वो इन जैसे कीवर्ड्स पे कभी एड शो नहीं कराते हैं, क्योंकि उनको इस पे कोई फायदा नहीं होता है। ओके, इसलिए इस वेबसाइट पे अगर आपको इतना ट्रैफिक दिख रहा है, इतना क्लिक दिख रहा है, तो आप यहाँ पर सी पी सी आपकी जीरो या तो जीरो होगी या तो जीरो पॉइंट जीरो वन होगी, इससे ज़्यादा सी पी सी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलती है। तो अगर आपका काम करने का इस पे मन है तो मैं तो यही कहूँगा कि भाई इस पे काम मत करो, क्योंकि इस पे काम करने से आपका ही लॉस है। पहली बात तो आप रैंक नहीं कर पाओगे, दूसरी बात अगर रैंक कर भी जाते हो तो कोई प्रॉफिट नहीं होगा, जितना पैसे लगाओगे सब डूब जाएगा, समय खराब होगा। इससे बढ़िया कोई दूसरी micro niche पे काम करो जो कि आपके लिए बेस्ट हो। बाकी इन सब वेबसाइट्स पे, इन सब कीवर्ड्स पे काम नहीं करना चाहिए। मैंने देखा कि काफ़ी ऐसे यूज़र हैं जो खाली ट्रैफिक देख के और कीवर्ड डिफिकल्टी देख के काम करना स्टार्ट कर देते हैं, बट मैं उनसे यही कहूँगा कि देखो, काम करने के लिए किसी कीवर्ड पे आपको काफ़ी चीज़ें देखना पड़ता है, आपको खुद रिसर्च करना पड़ता है कि जो हमारे कॉम्पिटिटर हैं वो कितने डी ए पी ए की वेबसाइट लेके रैंक है, हमारा सामना किससे होने वाला, मतलब किससे होने वाला है हमारा सामना रैंकिंग के लिए। और आखिरी में अपना प्रॉफिट भी देखो कि अगर हम रैंक भी कर जाते हैं तो हमारा प्रॉफिट कितना होगा। ओके, आप वेबसाइट पे इंफॉर्मेशन नहीं, पैसे कमाने के लिए आए हो, तो आप पैसा कमाना चाहते हो अपनी वेबसाइट से, तो वही नीच पकड़ो जो आपको अच्छा प्रॉफिट दे, ना कि उस नीच पे काम करो जो आपको ट्रैफिक दे पर प्रॉफिट ना दे। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि कोई ऐसी नीच पकड़ो जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट दे। मैं हाई सी पी सी वाली नीचेस पे काम करने के लिए हमेशा बोलता हूँ आपसे, क्योंकि वहाँ पर आपको अगर डेली का दस क्लिक भी मिलता है तो वो आपको दो से तीन डॉलर बना के दे देगा। बट अगर आप कोई ऐसी वेबसाइट पे काम करते हो जिसकी सी पी सी बिल्कुल जीरो या वन है, तो वहाँ पर अगर सौ क्लिक भी मिल जाएगा ना, तब भी आप एक डॉलर नहीं बना पाओगे। तो ये फ़र्क होता है एक हाई सी पी सी और लो सी पी सी वेबसाइट्स में। ओके, तो मेरे हिसाब से आप सभी लोगों को समझ में आ चुका होगा कि जो ये sarkari yojna या फिर जो गवर्नमेंट की जितनी भी नीति जैसी वेबसाइट होती है इन पे काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये पहले ही तो यहाँ पर जो न्यूज़ वेबसाइट्स होती हैं वही रैंक होती हैं। और दूसरी बात, हमेशा कोई ना कोई अगर योजना या कोई भी नीति आती है तो जो ऑफिशियल वेबसाइट्स होती हैं वो पहले ही उन सभी टॉपिक्स को कवर कर देती हैं, और जो यूज़र होते हैं उनका ट्रस्ट भी हमेशा वही जैसी वेबसाइट्स होती हैं, जो ऑफिशियल वेबसाइट्स होती हैं वही होती है। लोग सीधे उसी वेबसाइट्स पे जाते हैं और वहीं से इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं, वो आगे की वेबसाइट को देखते भी नहीं हैं। तो इसलिए इस वेबसाइट्स पे काम करना, इस नीचेस पे काम करना बिल्कुल ही बेकार है। ओके, तो आपके लिए सबसे बेस्ट होगा कि कोई ऐसी नीच पकड़ो जो कि बेस्ट हो। मैंने काफ़ी नीचेस आपको यहाँ पर बता रखी हैं, आप देख सकते हो micro niches, ये देखो वीडियो रही, और भी नीचेस हैं, तो उन नीच पे काम करने का सोचो ताकि आप अच्छा ट्रैफिक गेन कर सको। और भी कई चीज़ें हैं जो आपको मैं बताता रहता हूँ, तो आप लोगों को फिर जितना भी मैंने बताया उस चीज़ को ध्यान में रखो। और अगर आपको कुछ और अच्छी नीचेस चाहिए तो मुझे बताना, मैं और भी नीचेस फाइंड करके आपको बता दूंगा जिस नीचेस पे आप काम करके जल्दी रैंक कर जाओगे और जल्दी से जल्दी ट्रैफिक भी ला सकोगे अपनी वेबसाइट पे। ओके, तो आज के लिए फिर इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाओ। इस ईयर के लास्ट तक मुझे फाइव के सब्सक्राइबर चाहिए अपने चैनल पे। ओके, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।